अस्सलामु अलेकुम दोस्तों वेलकम अगें टू न्यू वीडियो मैं आईशा गोट फार्म पे और काफी खुशी की खबर है कि जातर बकरे सोल्ड आउट हो गए हैं अहमद भाई हच पर जाने की पूरी तयारी में आप लोग भी दूआ कीजिए उनके लिए अल्ला उनका स सफर आसान करें अभी कुछ बकरे बचे हैं आई होप एक 30-35 बकरे बचे हैं जिसमें बड़े सोजत हैं छोटे सोजत हैं और गुजरी हैं यह वीडियो का नाम है स्टॉक क्लियरेंस मतलब जो स्टॉक है वो खतम करना है भी अलंद लिल्ला तो अगर किसी को ज्यादा बकरे यह तो यह नहीं है जो बकरे दिखाएंगे वह हैं हम यह भी नहीं चाहते के लोगों को धक्का हो लोग बंबई से आते हैं दो दो तीन तीन घंटा ट्रैवल करके आने के बाद में उनको उनकी चीज ना मिले तो वह भी अच्छा नहीं लगता तो हम लोग कुछ बकरे जो है तो बहुत बड़ा लेकिन छोटे बकरों की रेंज में देना है यह वक्रे क्या रेट में देने वाले हैं छोटे सोज़त यह चोटे सोज़त साड़े पांसो रुपे कीलो से ठीक है 309 नंबर यह देखे 137 नंबर माशा अल्ला और बकरे लाओ भाई और यह बकरा भी जने कांन लंबे हैदराबादी जैसे और बकरे का वज़न लगग असी किलो होगा इसका वजन आस्पास होना है यह भी साड़े पांसो रुपे जैंगर यह जा इसको एक सो एक नंबर चफिक बाई ये भी साड़े 500 रुपे में साड़े 500 की रेंज में जो जो बता रहे वो आले हां फिर तीन चार बड़े बख रहे हैं वो अलग रेट से एक सो साट नंबर साड़े 500 रुपे के हिसाब से दोस्तों इसको मैं बात बता दूँ कि यहां पर इसको खुचली अब सही हो गई है कुछ इसमें और निगोशियेट कर देंगे लेकिन यह दम सही बख रहा है कोई नुक्स नहीं है इसके अंदर कुर्बानी लाइग है साड़े 500 रुपे में इसमें फोड़ा सी रशोड़ी है खाली बहुत हल्की रशोड़ी ऐसे दो कोई बताएगा भी नहीं और समझने भी नहीं आएगी लेकिन हम इमानदारी से बताई जा रहे आपको 36 नंबर 174 नंबर बकरा देखो आप साड़े 500 रुपे में कौन देर है कैसे सोज़त पल्यवें सोज़त वाइट आख के सोज़त है हो गए चोटे बखरे अभी तीन बड़े बखरे हैं एक साथ दिखा दो लाव वैं क्या बात है शफिक बाइब बैस बखरे माशालला यह तीनों के तीनों वाइट गुलाबी बच्चे माशालला मार्बल सिंग के अंदर है और तीनों का नंबर में बताता है करके दो सो ग्यारा नंबर लगबग होएगा 95 किलो होएगा इसका वजन है लगबग 88 किलो कि मैंने इसका वजन किया था इसके लिए मैं बता रहा हूं यह सबसे शांदार बकरा है बड़े सिकों में गलापटी में हाला कि तीनों बकरे कुरबानी के लिए बहुत अच्छे माशालला इनका रेट रहेगा साड़े 600 रुप्य किलो तीनों में से कोई भी बकरा लेगा ठीक है वाइट आख हो नॉर्मल आख हो सबका सेम रेट रहता आईशा गुष्पा ठीक है तो जिसको भी लेना हो इंशालला कॉंटेक्ट कर लेंगे हो साड़े 600 रुप्य में मिल रहा आपको बड़े बकरे ना इस की आशा पास पंधरा की आसपास जो बक रहा लेना है ले सकते आप ये इस पर प्लस बनावा है यह वह गलती से बखर आट ने फ्रेंप पंड़े अपने फां पर ये टोटल माल पर पलावए पूरा साल पा ले हैं इनका क्या रेट देंगे हैं आग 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 फोर नाइन फाइव हटा इसको उसको आगे लाओ एके करके सब बखरे दिखाओ 308 और 334 दोस्तों रेट देख लो आप 495 यह मौका बहुत कम मिलने वाला आपको 495 के हिसाब से बखरे दे रहे हैं एक से बखरे कलर का राजा है 495 यह अंडू बखरा नहीं है यह पंच है लेकिन हरकत करता है यह भी 495 यह देखो आप मंदाकनी 495 यह बड़ा बखरा भी ला रहे हैं यह भी 495 जो बखरा लेना ही लेडो थो तो देवनार कल घुमेंट आपको अंदाजा है क्या रेट में बखरे मिल आ है ऐसे बखरे हजार रुपे किलो मांग रहे चाली से रुपय मांग रहें तो यह तो समझो के सब्सक्राइब देखो आप तो शाफिक भाई इतने बख्रे अभी ना पस यह सब्सक्राइब एक बार आपका नंबर और यहां का एड्रेस बोलो इसे वाड़ा रोट पड़ता है उसने महापोली गाहों पड़ता है पस उसी के पास है और आपका नंबर क्या है एक बार रिपीट कर देता हूं बात कि इतने ही वक्रे है यह लोग यह उमीद में आ जाएंगे कि यहां पर 200 200 बखरे तो नहीं यह सब बिकेव है अब इनके पास में लगबख पूरा गिंती भी हो तो शायद 35 बखरों से आदा 40 से नहीं मिले हैं और और इसके बाद कुछ माल नहीं आने वाला है ठीक है अइमद भाई खुद हज को जा रहे हैं माशा अल्ला तो आप लोग उनके लिए भी दूआ करें इस्टॉक क्लियरेंस है इस्टॉक क्लियरेंस सेल ओफर फ्रॉम शफीक भाई आईशा गोटफाम माशा अल्ला तो अल्ल अल्यकों